तो चलिए दोस्तूं और जमलुक बात करणें मालें कौल्हान इन्युवर्शेटी चायबासा का A.E.C. पेपर जो कि समेश्टर 3 में है ठीक है? तो ये पेपर है आपका A.E.C. पेपर समेश्टर 3 के लिए कमबलसारी पेपर है ठीक है? पेपर का नाम है A.E.C. A.E.C. का पर फर्म होता है क्या होता है? Ability Enhancement Course ठीक है? और इसमें आपको पढ़ना है Language Through Literature ठीक है? और ये इंग्लिस के हैं समेश्टर 3 पचास मार्स का एक्जाम होगा देखें, यहाँ पे लिखा है Course Learning Objective क्या क्या है इनका? कि आप पढ़ने का क्या फाइदा होगा? यह सारी चीज़ यहाँ पे निखी होई है ठीक है? अब देख लेते हैं तो इसमें आपको क्या क्या पूछा जाएगा? ठीक है? और यहाँ प निखाएगा है To Use Literature as a Medium to Teach, Learn, Grammar, Reading, Spelling, Vocabulary, Writing इन सब भी आपको फाइदा होगा इन सब के फिल्ड में इसमें आपको पढ़ना क्या क्या है? तो देखेए पढ़ना जो है आपको यह चीज़ ध्यान रखिएगा आपको पढ़ना है एसी पेपर में समेशर 3 में पहला है आपका Unit 1 इधर आपका राइटर का नाम निखा है ठीक है? यह आवला टोपिक है essay और इधर आपका राइटर क्रटाओं तो कॉर्स कंटेंट में पहला आपका क्यावल essay है यार Only essay हाँ Only essay इसमें हमारा है पहला Humanities Versus Science ठीक है? Humanities मतलब होता है आपका Arts मतलब Color ठीक है? की द्वारा अग यह एस राधा क्रिष्ण कोन है? डॉक्र सरपली राधा क्रिष्ण जिसके बर्थ डे पर हम लोग Teachers Day मनाते हैं ठीक है? तो डॉक्र सरपली राधा क्रिष्ण ने लिखा है Humanities Versus Science यह आपको पढ़ना है आप YouTube से देखके पढ़नीजेगा चाहे Google से पढ़ लीजेगा ठीक है? और यह जो है बहुत अच्छी book है और इसे मैंने पढ़ा भी है और यह लिखा गया है Missile Man Dr. A.P.J. अबदुल क्राम जी के दुवारा ठीक है? The Wings of Fire इसको हिंदी होता है अगनी की उडान Next है हमारा यहाँ पर तीसरा है आपको जो ऐसे पढ़ना है On the Rule of the Road ठीक है? On the Rule of the Road यानि के सडक के नियम और यह है एजी गार्डनर के दुवारा यह कौन है जी गार्डनर हम तो इसका नाम पहनी भार सुने है ठीक है? अभी अभी तो यह आपका On the Rule of the Road ठीक है? सडक में कौन-कौन से नियम होते है वो आपको इसमें पढ़ने होंगे जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है Next है आपका The Use in the Machine यह क्या है इस बुप को मैंने नहीं पढ़ाया ठीक है? इसलिए यह आपका जॉन Third Hill के द्वारा लिखा गया है ठीक है? The Muse in the Machine Next है आपका Facebook के बारे में Facebook is making us miserable ठीक है? तो यह लिखा गया है Daniel Gulati के द्वारा ठीक है? Daniel Gulati Facebook is making us miserable तो Facebook हमें miserable बनाता है इसके बारे में पढ़ना है आगे दिख लेते हैं Next हमको पढ़ना यहां पर वन वर्ड वन वर्ड वन कल्चर ठीक है? वन वर्ड वन कल्चर मतलब एक बिस तो एक संस्कृती ठीक है? और यह लिखा गया है दो राइटर हैं इसमें तीन राइटर मिलके लिखे हैं पहला है केनात जे दूसरा है आपका यह सब भी फोरेंड के मतलब आउट अप इंडिया के हैं इसलिए इनका नाम एसाई है पेकें हम ठीक है? और देन है आपका तीसरा जो एम सी एंटायर और चौथा आदमी है चार आदमी ने मिलकल रिखा है जैसिका विलियाम्स ठीक है? One World World Control मतलब 1201 शंस्कृती ज़ो बली है ठीक है? One World World Culture next है आपका यहां पे अगला जो ऐसे पढ़ना है वो है आपका पॉर्शन साइज इस ड़ ट्रेक तो यह लिखा गया आपका अरण जनी रमन के दोवारा तो यह आपका इंडियान है बाकि सब आपका फॉरें है अब यहाँ पे इसके लिए कुछ बुक सजेष्ट क्या गया आप चाहे तो इन में किछी एक बुक को पढ़ सकते हैं पहला है आपका जी वहला दूसरा है मतलब इसे बुक तो आप पड़ते नहीं इसे भी का है सजेश्ट करेंगे अब यह पेपर आपका 50 marks का आएगा वो किस टाइप से आएगा देखिए यहां पे लिखा है 50 marks का एगजाम होगा इसमें से गुरूप A जो रहेगा आपका 10 marks का रहेगा ठीक है गुरूप A में 10 marks के एक कोश्चिन रहेंगे और यहां पे 5 marks वाले 2 कोश्चिन कोल मिला के 20 marks का रहेगा मैंने गलत बोला न एक नमबर यह 10 गो रहेगा और 5 नमबर यह 2 ठीट बास हामें पूछ देगा humanities versus science is written by which writer यह पिर option देगा इनमें से किसके दवारा यह बुक लिखा गया है तो वहां पे चार को option रहेगा है स्रादा कृष्ण मान मुझो देजिएगा ऐसा कम से कम आपका 5 को question आएगा 5 को question छड़ा-छड़ा बुक से आएगा ठीक है जो होता है ना कि अगन इस तरह से आपके writer को सब को याद कर लेना है एक दो तीन चार पांच को पक्का पुछेगा आपका writer से ठीक है और पांच को अधर-अधर question रहेगा अंदर से तो एक नमबर यह 10 को रहेगा mcq not to be set ठीक है आगे दिख लेते हैं next है हमारा यहां पे तो रहेगा दो question 55 marks के short answer type और इसमें बोला गया है two question to be answered out of choice four तो चार को question रहेगा पांच नमबर का जिसमें से दो को बनाना होगा हो सकता है बोल दे कि write a short note on one world one culture ठीक है इस तरह से आपको किसी भी एक इसे के बारे में short note लिखने के लिए बोल सकता है ठीक है summary लिखने को बोल सकता है या पिर कुछ दे सकता है इस type से आगे दिख लेते हैं next है हमारा group B group B आपका है three long answer type question इसमें आपको जोए 10 marks वाले तीन long answer type question आएंगे और इसमें लिखा है three questions to be answered out of six तो आपके 6 question दिएंगे जिसमें से किसी दस दस नमबर या 6 गो आएगा जिसमें से किसी तीन गो बनाना होगा ठीक है और हो सकता है आपको लिखना पड़ेगा के detail के में के describe करल सकता है के describe कीजीए हिमें साइन्स के बारे में चाहेकRO किसी एक book के बारे में ना membcop t2 आपको पूचे ही इसके बारे में detail मं डिसक्राइब किजी ठीक है describe detail on the rule of festa एकी तो पिसौन अभी इसको सब पढ़ लेना है के देए अपको बाकि इसका पीडी एप यह जो है पीडी एप में वीडियो को डिस्क्रिप्शन में देदूंगा ठक है और एक्जाम से पहले आपको इंप्उर्टन प्योश्टिन तो करवा ही दूँगा अब एक्जाम नहीं होगा ये इलेक्षन के बाद ही होगा जारकर्ण